इसलों ऩिरनर स्लीम अवलेकून आज को जो वालो टॉपिक है वो है मैजर ओफ सेंट्रल टैंडिनसी ठीके एन पाइँ आपका लड़ टू है स्ट्रेस इस में मैजर ओफ sेंट्रल टैंडिनसी एक्छिली इसका मतलब किया है मैजर ऑफ सेंट्री और धेटा साफ है , यहां प् center is जो data का center point mid point is उसको आपने क्या करना है calculate करना है छेकिन है इसमेद क्या करना है जो center होगा उसको हमने क्या करना है calculate करना है अब इसमें हमार पास कौन कोन से FGGms है सबसे पहले इसमें जो हमार पास average जाती है arithmetic mean छेकिन जिसको simply हम लोग मीन भी कहते हैं सेकेंड हमार रपास है जिमेट्रिक मीन ठीक है अच्छा इसको जो है अर्थिप्वेंडिक मीन को हम लोग एम भी लिखते हैं और जिमेट्रिक मीन को हम लोग जी एम लिखते हैं ठीक है सिंपल असान उपार्द में तीसरा हमार रपास है इसमें harmonic mean इसको हम लोग hm लिखते हैं ठीक है जो चोथा हमारे पास measure है central tendency के लिए वो हमारे पास median है ठीक है और number 5 जो हमारे पास है वो है mode ठीक है फिर median भी अमजी जो है divide होता है quartile में and decile में and percentile में इसको हम लोग फिर आगे discuss करेंगे अभी आज जब से पहले हमने discussion करनी है वो arithmetic mean के होले से ठीक है इस सारी जो है वो इन सब का काम जो है basically क्या है center को measure करना है ठीक है center को मौलूम करना होता है ठीक है तो सब से पहले हमारे पास जो आज के topic है वो है arithmetic mean जो सब से पहले हमारे पास है arithmetic mean जिसको हम लोग mean भी कहते हैं और simply हम लोग इसको average भी बोलते हैं ठीक है तो mean को हम लोग कैसे calculate करते है arithmetic mean जिसको हम लोग बोलते हैं तो इसका पहले मैं इसकी definition आपको बता देता हूँ जाउडिश्य। जाउड के जोडिश्य। कि दोडिश्य। divided by its number असान एक layman में करम लोग बात करें तो आप लोग के arithmetic में कैसे calculate करेंगे लेट सब्वाज आपके तीन subjects है ठीक है एक में आपके 60 marks है दूसरे में आपके 70 marks है और तीसरे में आपके 50 marks है तो मेरा आपसे simple सवाल यह है कि आप इसकी average कैसे calculate करेंगे तो भाई हर बंदा यह जाता है कि हमने क्या करना है 60 को plus करना है 70 के साथ और 70 को plus करना है 50 के साथ और इनको हमने divide कर देना है 123 तो यह हमार पस क्या जाएगा 180 divided by 3 is equal to 60 तो इस stone की percentage है 60 percentage हम लोग कैसे मालूम करते है यह average कैसे मालूम करते है तो यह percentage में को इसको कह सकते है और 60 मार्क्स भी हम लोग कह सकते है कि इसकी जो average यह वो 60 मार्क्स है ठीक है तो simply arithmetic mean करकर आप definition देखें तो वो क्या कह रहा है sum of all observations यह क्या हो रहे है basically क्या हो रहे है sum of all observations divided by its number ठीक है 123 यह इसका number ठीक है sum of all observations divided by number of observations ठीक है sum of all observations अपके पास यह यह data set है यह example data set है आपके पास so 60 plus 70 plus 50 divided by 3 ठीक है अब इसको basically बोलते क्या है इसको जो proper formulation है arithmetic mean is equal to sum के लिए हम लोग सिगमा का एक symbol है वो यूज करते है ठीक है यह basically क्या है submission ठीक है जमर करना के लिए और यह जो values है यह हर एक value क्या है basically x1 है x2 है ठीक है यह x3 है आपके पास तो total हो जाएगा आपके पास xi ठीक है और यह जो number है इसको लोग किससे लिखेंगे n से ठीक है तो basically अब क्या बन जाएगा आपके पास और अच्छा एक और तरीके से हम लोग कर देखें अब यह formula को और हम लोग पूरा derive करें तो रिखेंगे automatic mean is equal to submission of x1 plus x2 plus x3 ठीक है अब 2xn इससे क्या बनता है इससे यह जो है यह इसकी composition इस तरीके साग्व होड़ा है और यह अपनी जाब वसी तरीके से रहा है तो यह इसकी क्या कि है हमने जितने सारे एक्सम को क्या कर दिया X I कर दिया यह एपिसे के रही क्लिए है X I घृच्छी कह роль लीक सकते ही इस सो चू भी लिक सकते हैं इसरस के थ्री भी लिक सकते है तो यह जैसे कि आपको मुनम है हमारा पास data दो किसम होता है एक होता है हमारा पास group data और दुसरा हमारा पास होता है ungroup data ठीक है यह जो उपर formula हमने लिखा arithmetic mean का arithmetic mean is equal to submission x i divided by n यह basically है किसका formula ungroup data का formula ठीक है और arithmetic mean is equal to submission f into x i divided by submission f यह basically formula है group data का group data जिसमें आपके पास different classes होती है तो वो basically क्या किलाता है group data किलाता है अब हमने करना क्या है हमने बारी बारी दोनों के लिए questions करना है ठीक है example one for ungroup data ungroup data किला हम लोग क्या करेंगे arithmetic mean sorry और 50 मांक्स की है हमें कहा जाता कि find out arithmetic mean ठीक है हमने क्या find out करें arithmetic mean find out करने है ठीक है सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि data कौन से है तो यह बैसिकली क्या है ungroup data है ungroup data क्यों है क्योंकि हर एक value individual है हर एक value individual है इसलिए यह basically क्या ungroup data है ठीक है हम लोग क्या करेंगे इसके लिए कौन से formula यूज होगा इसके लिए यह वाला formula यूज होगा यह वाला ठीक है तो हम लोग सबसे पहले यहां पर formula लिखेंगे arithmetic mean is equal to submission of xi divided by n तो देखें arithmetic mean is equal to 65 plus 45 plus 75 plus 80 plus 50 and divided by 1 2 3 4 5 ठीक है तो इस हम लोग इसको क्या कर देंगे डिवाइड कर देंगे ओके जो टोटल इसका आता है वो है 315 total marks इस्टून ने लिए है 315 अब हमें का जड़ा कि इसकी average क्या है तो हम लोग डिवाइड by 5 कर देंगे तो arithmetic mean is equal to 63 इसकी average इस इस टून की पांच subject में पांच subject में जो इसकी average आ रही है वो basically क्या है वो 63 आ रही है चीक है